तो दोस्तों आप लोग कैसे, उम्मीद करते हैं कि दोस्तों आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो बात करने चाह रहे हैं bihar board 10वीं के रिजल्ट के ऊपर। दोस्तों बोर्ड के द्वारा बहुत बड़ा फैसला लिया गया। दोस्तों बहुत बड़ा फैसला क्या है, किस बात की फैसला है, सारी जानकारी इस वीडियो में देने चाह रहे हैं। दोस्तों बहुत बड़ी फैसला तो यह है कि कॉपियों का मूल्यांकन का फाइनल डेट जारी कर दिया गया और रिजल्ट कब आएगा उसका भी डेट जारी कर दिया गया। सारी बात इस वीडियो में करने चाहे तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बने रहे। सो नमस्कार, मैं सोनू, आप देख रहे हैं education by Gupta ji YouTube channel. Channel पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा ले ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे बिल्कुल फ्री। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, साथ ही फेसबुक ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट की जानकारी प्राप्त हो सके और वो भी इसका अच्छे से जान सके कि उनका रिजल्ट कब आने वाला है, कॉपियों का मूल्यांकन कब से शुरू होने वाला है। सारी बात करने चाह रहे इस वीडियो में, तो दोस्तों वीडियो को अंत तक बने रहे। तो चले दोस्तों इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आप स्क्रीन पे यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे बताया गया है कि BSEB 10th result 2020 दसवीं के रिजल्ट जल्दी जारी होंगे, लॉकडाउन के बाद शुरू हो सकती है कॉपियों की चेकिंग। ठीक है, तो चलिए इसके बारे में विस्तार से जान लेते हैं कब कॉपी चेकिंग होगा और कौन से डेट में रिजल्ट जारी होगा। ठीक है, तो स्क्रीन पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ जानकारी अच्छे से दिया गया, तो चलिए आप जान लेते हैं। ठीक है, bihar board विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से दसवीं की छात्रों का रिजल्ट का इंतजार जल्द खत्म होने वाला है। बता दें कि बोर्ड बारहवीं के रिजल्ट पहले ही जारी कर चुका है और तथा दसवीं के रिजल्ट जारी होने में लॉकडाउन के कारण देरी हो रही है। हालांकि इससे पहले कॉपी जांचने वाले शिक्षकों की हड़ताल के कारण भी कॉपियों की चेकिंग का काम टल गया था। अब बोर्ड लॉकडाउन खत्म होते ही परीक्षा की कॉपियों की चेकिंग का काम शुरू करने जा रहा है। तो दोस्तों लॉकडाउन खत्म होते ही कॉपियों का मूल्यांकन शुरू कर दिया जाएगा। ठीक है, और भी नीचे बताएगा विस्तार में, तो चले आपको वो भी बता देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बहुत अच्छे से जानकारी दिया है कब आप लोगों का रिजल्ट जारी होगा, कौन से वेबसाइट पे जारी होगा। तो दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि उम्मीद की जा रही है कि मई में ही कॉपियों की चेकिंग का काम पूरा हो जाएगा तथा रिजल्ट भी इसी माह जारी हो जाएगा। अगर 3 मई के बाद लॉकडाउन नहीं बढ़ाया गया तो bihar board 10वीं के रिजल्ट मई के दूसरे सप्ताह में घोषित किया जा सकता है। बोर्ड की ओर से 10वीं का पचहत्तर परसेंट कॉपियों का मूल्यांकन कार्य हो चुका है। आगे की प्रक्रिया पूरी करने में bihar board को सिर्फ 3 से 4 दिन लगेगा। दोस्तों यहाँ पे साफ साफ बताया गया है कि अभी तक कॉपियों का मूल्यांकन पचहत्तर परसेंट हो चुका है, पच्चीस परसेंट कॉपियों का मूल्यांकन करने में 3 से 4 दिन लगेगा। ठीक है, और दोस्तों कॉपियों का मूल्यांकन लॉकडाउन खत्म होते ही चालू कर दिया जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे साफ साफ बताया गया कि मई के दूसरे या पहली सप्ताह में ही रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, और भी यहाँ पे कुछ जानकारी दिया चले आपको वो भी बता देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कि यहाँ पे Bihar board ने इस साल भी बहुत ही कम समय में बारहवीं नतीजे घोषित किए थे। मतलब कि दोस्तों बारहवीं के रिजल्ट घोषित कर दिए थे। आप सबको तो पता ही होगा कि 24 मार्च को रिजल्ट जारी कर दिया गया था। ठीक है, यहाँ पे बताया गया कि परीक्षा लेने के सिर्फ 40 दिन के भीतर ही इंटर के नतीजे घोषित कर दिए गए थे। इस साल इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा में कुल बारह लाख अड़तालीस हज़ार चौंतीस विद्यार्थी शामिल हुए थे, जिसमें से छः लाख छप्पन हज़ार तीन सौ एक एक छात्र थे तथा पाँच लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ तैंतीस छात्राएं थी। मतलब कि दोस्तों छः लाख छप्पन हज़ार तीन सौ एक लड़का था और पाँच लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ तैंतीस लड़की थी। तो दोस्तों इंटर की संख्या कुल इतना ही था और काफ़ी अच्छे नंबर आए। उम्मीद करते हैं कि आप लोग का भी नंबर काफ़ी अच्छे आए, क्योंकि आप लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं रिजल्ट का, बहुत टाइम से, बहुत देर से आप लोग इंतज़ार कर रहे हैं। तो अब इंतज़ार की घड़ी हो गया समाप्त। ठीक है, कॉपियों का मूल्यांकन समाप्त होते ही रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। कॉपी का मूल्यांकन तीन मई के बाद शुरू कर दिया जाएगा और कॉपी के मूल्यांकन करने में सिर्फ तीन से चार दिन का समय लगेगा। ठीक है, उसके बाद आप लोग का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों यही था आज के इस वीडियो में, छोटा सा वीडियो में छोटा सा जानकारी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही फेसबुक ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट की जानकारी प्राप्त हो सके, वह भी उसको भी पता हो कि कॉपियों का मूल्यांकन तीन मई के बाद शुरू कर दिया जाएगा और तीन से चार दिन के बाद रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। रिजल्ट का उम्मीद जताई जा रही है कि पहली सप्ताह या दूसरे सप्ताह में रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। और दोस्तों अगर आप रिजल्ट चेक करना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे वेबसाइट का लिंक दिया है, बिहार का official website का लिंक दिया है तीन ठो, वहाँ पर से जाके आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो यही था आज के इस वीडियो में जानकारी। और दोस्तों चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा ले ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ। जय हिंद, आप सभी का दिन शुभ हो।